हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किसी भी कस्टमर का जब हम aeps करते हैं, यानी आधार से जब हम उसका कैश विड्रॉवल करते हैं, तो हमारे सामने एक एरर आता है। उसका ट्रांजैक्शन क्या है कि फेल्ड हो जाता है, वो ट्रांजैक्शन स्टेटस फेल्ड दिखाता है और जो रीजन बताता है वो ये बताता है कि payer amount invalid, amount value should be multiples of 50 purpose. तो ये एक्चुअली बताता क्यों है और इसका सॉल्यूशन क्या है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों पहले होता था क्या कि कस्टमर का जब हम पैसे निकालते थे तो कभी कभार हम कस्टमर के हिसाब से कि 1010, 1020, 2020, 3030 ऐसे अमाउंट डाल के उसका हम कैश विड्रॉ करते थे और सक्सेसफुली कैश विड्रॉवल हो जाता था। जबकि अभी के नियम में बैंक वाले को ये फ्रॉड लग रहा है और ये करेक्शन हुआ है या बोले कि नियम में चेंजेस हुआ है कि अभी हम ये स्मॉलर अमाउंट क्या है कि नहीं निकाल सकते हैं। अभी आपको अगर अमाउंट निकालना है या कस्टमर से अगर आपको एक्स्ट्रा पैसे लेने हैं तो आप कस्टमर से मांग के लीजिए। आप वहां पर अमाउंट डाल के 1010, 1020 डाल के आप निकाल नहीं सकते हैं, निकलेगा ही नहीं। अभी आपको अगर निकालना है तो 50 के मल्टीपल पे होना चाहिए। जैसे आप 1050 अगर निकालेंगे तो निकल जाएगा, 1100 अगर आप निकालेंगे तो निकल जाएगा, 1150 निकालेंगे तो निकल जाएगा, लेकिन आप 1160 निकालेंगे तो नहीं निकलेगा, 1110 निकालेंगे तो नहीं निकलेगा। कि मतलब कि वो 50 के मल्टीपल पे, 50 के गुणांक पे होगा, तभी वो ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो पाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें होता था क्या कि कस्टमर से बिना पूछे ही बहुत सारे retailer और बहुत सारे बैंकिंग के काम करने वाले जो लोग थे वो निकाल लेते थे। तो बैंक वाले ने अभी एक नया नियम लाया है कि ये स्मॉलर अमाउंट रियल अमाउंट के बाद ये छोटा स्मॉलर अमाउंट यूजफुल नहीं होगा, नहीं निकलेगा। अभी अगर आपको मैनेज करना है, पैसे लेना है, एक्स्ट्रा चार्ज लेना है तो कस्टमर को बोल के बता के लेना पड़ेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.